हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study point with Nigam sir पर। तो बिल्कुल देखिएगा, पार्ट ये आपका वन है, ठीक है। यस, मिडवाइफरी की हम बात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा केवल जो है मिडवाइफरी की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है अब आपको एक तरफ से, है ना, एक तरफ से संपूर्ण मिडवाइफरी करवाएंगे, जिससे कि मिडवाइफरी का कोई भी क्वेश्चंस नहीं छूटेगा। तो देखिएगा आज के टॉपिक में जो है हम बात करेंगे सूतिकावस्था की, ठीक है। तो सूतिकावस्था जो है ये आज का टॉपिक है, और जो ये वीडियो है ना ये थ्योरी वीडियो है, तो सभी लोग ध्यान रखिएगा। सबसे पहले कोई भी टॉपिक होगा उसकी मैं संपूर्ण आपको थ्योरी कराऊंगा, उसके बाद में जितने भी वहाँ से एमसीक्यू अर्थात मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बन सकते हैं सभी के सभी मैं आपके लिए लेकर आऊँगा, ठीक है। सभी लोग ध्यान रखिएगा। तो इसलिए मैं बोलूँगा वीडियो को पूरा आप सभी लोग जरूर देखेंगे, और यदि आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करेंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे सूतिकावस्था की, ठीक है। तो डिटेल में जानेंगे कि आखिर जो सूतिकावस्था है वो क्या है, ठीक है। यस, इंग्लिश में भी इसे ध्यान रखेंगे, PUERPERIUM, है ना। यस, तो देखिए सूतिकावस्था क्या है। शिशु के जन्म के पश्चात की वह अवधि जिसके दौरान महिला के जननांग वापस गर्भावस्था से पूर्व वाली स्थिति में लौट आते हैं, महिला के स्तनों से दूध का स्राव प्रारंभ हो जाता है तथा महिला प्रसव के शारीरिक एवं भावनात्मक, ठीक है, अनुभवों से उबर जाती है। तो इस स्थिति को ही बोलते हैं क्या, सूतिकावस्था बोलते हैं। ये देखिएगा डेफिनेशन आप लोग जरूर ध्यान रखेंगे क्योंकि यहीं से जो है क्वेश्चंस निकल कर आएंगे। अब इसके बाद देखिएगा सूतिकावस्था तो आप लोग समझ गए होंगे। अब इसके बाद देखिएगा बिल्कुल हम लोग जानेंगे सूतिकावस्था की अवधि। क्या जानेंगे बोलो, तो सूतिकावस्था की जो अवधि है वो जानेंगे। तो देखिएगा और ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल सूतिकावस्था की अवधि बिल्कुल आप सभी को पता होगा, है ना। अब यहाँ पर देखिए क्या है, सूतिकावस्था प्लेसेंटा की डिलीवरी के तुरंत बाद प्रारंभ हो जाती है। यह भी ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल महत्वपूर्ण पॉइंट है। प्लेसेंटा के डिलीवरी के तुरंत बाद प्रारंभ हो जाती है, बोलो क्या, सूतिकावस्था, तथा उसके बाद अगले छः सप्ताह अथवा बयालीस दिन तक जारी रहती है, है ना। छः सप्ताह और छः सत्ते बयालीस, यानी कि चाहे आप छः सप्ताह कह लीजिए या फिर बयालीस दिन कह लीजिए। और इस प्रकार जो है सूतिका अवस्था की जो अवधि होती है ना वो छः सप्ताह या बयालीस दिन होती है। सभी को इसका आंसर पता होगा, है ना। ये सूतिका अवस्था की अवधि होती है। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पॉइंट बनता है, सूतिका अवस्था प्लेसेंटा की डिलीवरी के तुरंत बाद प्रारंभ हो जाती है। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद देखिएगा बिल्कुल हम यहाँ पर जानेंगे प्रत्यावर्तन, ठीक है।
यस, प्रत्यावर्तन अर्थात बोलो इन्वॉल्यूशन, है ना। तो यहां देखिए क्या है, वह प्रोसेस है ना, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा महिला के जननांग प्रसव के पश्चात सूतिकावस्था के दौरान उस स्थिति में वापस आ जाते हैं जैसे कि वे गर्भावस्था के पूर्व थे, प्रत्यावर्तन कहलाती है। समझ में आ रहा है कि नहीं? यानी इसमें क्या होगा बोलो, जैसे पूर्व थे उसी स्थिति में जब वापस आ जाए ना तो उसी को बोलते हैं क्या, प्रत्यावर्तन। अब आगे देखिएगा, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, ध्यान रखिएगा, बिल्कुल पूछा जा सकता है कि प्रत्यावर्तन क्या है, है ना, इस प्रकार से आ सकता है। यहां देखेंगे आंशिक प्रत्यावर्तन की बात करेंगे। अब आंशिक प्रत्यावर्तन क्या होता है? यदि प्रसव के पश्चात सूतिका अवस्था के दौरान महिला के जननांग उस अवस्था में वापस नहीं आ पाते जैसे कि वे गर्भावस्था से पूर्व थे, तो यह स्थिति जो है क्या कहलाती है बोलो, आंशिक प्रत्यावर्तन कहलाती है। समझ में आ रहा है कि नहीं? यानी कि यदि उसी स्थिति में वापस आ जाए, है ना, तो उसे हम लोग बोलते हैं क्या, प्रत्यावर्तन बोलते हैं। और यदि उसी स्थिति में वापस ना आ पाए तो उस स्थिति को जो है हम लोग बोलते हैं क्या, आंशिक प्रत्यावर्तन बोलते हैं। बिल्कुल ध्यान रखेंगे सभी लोग। आगे देखिए यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त, देखिएगा बिल्कुल पूरा वीडियो आप लोग जरूर देखेंगे, बिल्कुल बहुत अच्छा लगेगा आपको। और यदि अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करेंगे। सूतिका स्राव अर्थात बोले तो लुचिया, ठीक है। तो सूतिका स्राव समझिएगा, सूतिका अवस्था के दौरान योनि से होकर निकलने वाले स्राव सूतिका स्राव कहलाते हैं। ये पॉइंट है, बिल्कुल आपके एग्जाम में आ सकता है। इसमें मुख्य रूप से गर्भाशयी स्राव होते हैं, ये मुख्यतः ध्यान दीजिएगा, गर्भाशयी स्राव होते हैं तथा इनमें कुछ मात्रा सर्विक्स और यौन स्राव की भी होती है, ये ध्यान रखिएगा। और मुख्य क्या होता है बोलो, गर्भाशयी स्राव। आगे देख लेंगे इसके बाद, देखिएगा सूतिका स्राव के घटक की बात करेंगे तो इसके घटक कौन कौन से होते हैं। एक तो रक्त हो गया आपका, मेकोनियम है, श्लेष्मा है, सूक्ष्म जीव, डेसिडुआ के ऊतक, एपिथेलियल कोशिकाएं, भ्रूणी झिल्लियां, लेनुगो केसिओसा, ये सभी जो हैं सूतिका स्राव के क्या हैं वो लोग घटक हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पर लक्षण के बारे में। तो लक्षण के बारे में देखिएगा, सूतिका स्राव के लक्षण। तो सबसे पहले बात आती है रंग की। अब जब रंग की बात करेंगे ना तो देखिएगा बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है ये, और यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। रंग के आधार पर सूतिका स्राव तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है बोलो? तीन प्रकार का। और किसके आधार पर बोलो? रंग के आधार पर। तो पहला प्रकार क्या है मालूम है? लाल सूतिका स्राव, इसे हम लोग जो है लुचिया रुब्रा भी बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चाहे आप कह लो लाल सूतिका स्राव या कह लो फिर आप लुचिया रुब्रा। तो यहां पर देखिए क्या है, सूतिकावस्था के प्रथम चार दिनों तक यौन से आने वाला स्राव लाल सूतिका स्राव कहलाता है, ठीक है। प्रथम चार दिनों तक जो आता है ना, उस स्राव को हम लोग बोलते हैं क्या, लाल सूतिका स्राव बोलते हैं, या फिर आप इसे कह सकते हैं क्या, लुचिया रुब्रा कह सकते हैं। अच्छा, एक चीज और ध्यान देंगे, इसमें रक्त की मात्रा है ना अधिक होने के कारण इसका जो रंग होता है ना वो लाल होता है, है ना। जब रक्त की मात्रा ज़्यादा होगी तो कलर कैसा होगा, लाल ही होगा। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, लोचिया रुब्रा में रक्त के अलावा, ठीक है, लोचिया रुब्रा में रक्त के अलावा डेसिडुआ की कोशिकाएं, झिल्लियों के टुकड़े, मैकोनियम, वर्निक्स कैसियोसा, लेनुगो आदि पाए जाते हैं। ये पॉइंट बिल्कुल महत्वपूर्ण है, ये भी पाए जाते हैं, ये ध्यान रखेंगे। और इसके बाद बात करेंगे हम अगले प्रकार की। तो अगला जो प्रकार है वो कौन सा है, तो अगला जो प्रकार है ना, यस, गुलाबी सूतिका स्राव है, या फिर इसे हम लोग लोचिया सिरोसा भी बोलते हैं, ठीक है, दोनों एक ही बातें हैं। तो समझेंगे, लाल सूतिका स्राव के बाद, है ना, लाल के बाद अगले तीन चार दिनों तक योनि से आने वाला स्राव गुलाबी सूतिका स्राव कहलाता है। तो पहले लाल, उसके बाद में गुलाबी, ठीक है, यस। आगे कितने दिनों तक बोलो, तीन चार दिनों तक। अब आगे देखिएगा, यह सूतिकावस्था के पाँच से नौवें दिन के मध्य स्रावित होता है, ठीक है, पाँच से नौवें, पहले चार दिन तक तो आप समझ गए हैं ना, अब इसके बाद पाँच से नौ, बहुत ध्यान से समझेंगे। पहले चार दिन तक कौन होता है बोलो, लाल सूतिका स्राव होता है, फिर पाँच से नौवें दिन के मध्य जो स्रावित होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, तो उसे बोलते हैं गुलाबी सूतिका स्राव। अब इसका जो रंग है ना, गुलाबी अथवा कैसा होता है बोलो, पीला होता है, ये भी ध्यान रखेंगे, गुलाबी अथवा पीला। आगे समझेंगे, यहाँ पर देखिएगा, बिल्कुल महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसमें रक्त की मात्रा लोचिया रुब्रा की तुलना में कम होती है। कैसी होती है बोलो, कम होती है। इसमें लाल रक्त कणिकाएं, श्वेत रक्त कणिकाएं, है ना, यानी कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी, सर्वाइकल म्यूकस, सूक्ष्म जीव आदि उपस्थित होते हैं, है ना। इतने जो चीजें हैं वो इसमें पाई जाती हैं, इस पॉइंट को भी ध्यान रखेंगे। और इसके बाद बारी आती है किसकी बोलो, सफेद सूतिका स्राव की। तो सफेद जो सूतिका स्राव है ना, इसे हम लोग बोलते हैं क्या, लोचिया अल्बा भी बोलते हैं। यह अंतिम सूतिका स्राव होता है, ठीक है, ये लास्ट वाला होता है, सभी लोग समझ गए ना। पहला कौन लाल, दूसरा कौन गुलाबी, तीसरा कौन सफेद। यह अंतिम सूतिका स्राव होता है। इसका रंग सफेद अथवा पीलापन लिए हुए सफेद होता है। पॉइंट ध्यान रखेंगे। यह स्राव सूतिका अवस्था के दसवें से पंद्रहवें दिन के मध्य पाया जाता है, ठीक है, दसवें से पंद्रहवें दिन के मध्य अंतिम सूतिका स्राव। इसमें लाल रक्त कणिकाएं जो है वो बहुत कम मात्रा में पाई जाती है, बिल्कुल बहुत कम मात्रा में पाई जाती है, सभी लोग ध्यान रखिएगा। और आगे इसमें मुख्य रूप से श्वेत रक्त कणिकाएं अर्थात डब्ल्यूबीसी, एपिथेलियल कोशिकाएं, वसा, म्यूकस आदि पाए जाते हैं। इन पॉइंटों को देखिए, पॉइंट जो है बिल्कुल बहुत महत्वपूर्ण है, आप लोग ध्यान रखेंगे। अब थोड़ा सा देखिएगा, हम यहाँ पर बात कर लेते हैं अवधि, है ना। यस, अवधि के बारे में तो सूतिका स्राव की अवधि लगभग 15 से 18 दिन होती है, सभी लोग ध्यान रखेंगे। स्थानीय जननांगी घावों के दौरान इसकी अवधि जो है ना वो 3 सप्ताह से अधिक भी हो सकती है, ये भी पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे। और फिर मैं आपको बता दूं, देखिएगा अब यहाँ पर जो है मिडवाइफरी टॉपिक में लेकर चल रहा हूँ, इसके अलावा भी क्वेश्चंस कराऊंगा, लेकिन मिडवाइफरी में समझ लीजिएगा बिल्कुल संपूर्ण चीज़ें मिलेंगी। पहले आपको मैं थ्योरी कराऊंगा और फिर जितने भी थ्योरी से एमसीक्यू बन सकते हैं, बहुविकल्पी प्रश्न बन सकते हैं, प्रत्येक क्वेश्चन में कराऊंगा। तो सभी लोग वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। यदि देखेंगे ना तो इसके बाद जो है आप लोग बिल्कुल आसानी से एमसीक्यू यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का आंसर कर पाएंगे। तो वीडियो आप इसके बिल्कुल भी नहीं करेंगे, पूरा वीडियो जरूर देखेंगे और ध्यान रखेंगे। बिल्कुल देखिएगा, बहुत जल्द बहुत जल्द जो है आपका पेट जो एग्जाम है वो फिर से होगा। और उसके बाद देखिएगा एनएम की बिल्कुल बहुत जल्द फिर से भर्ती आएगी यूपी में, बिल्कुल बहुत जल्द फिर से भर्ती आएगी। तो बिल्कुल आप लोग देखिएगा। यस, जो लोग शामिल नहीं हुए थे या किन्हीं कारणवश किसी का स्कोर कम रह गया तो वो लोग थोड़ा सा अभी से थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू कर दें, है ना। बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। और मैंने देखिए मेरा दूसरा चैनल सभी को पता है, Nigam sir seven seven seven, है ना। इस चैनल पर मैंने पेट पेट जो है पेट, यस, इसकी तैयारी जो है करवाना शुरू कर दिया है। पहला वीडियो मैंने आज डाला है बिल्कुल, तो आप सभी लोग जाकर देखेंगे, बिल्कुल देखिएगा। जो वीडियो मैंने डाला है वो ग्राफ वाला है। और सेकंड मीटिंग की बात करूंगा मैं, सेकंड मीटिंग के ग्राफ के 20 क्वेश्चन आए थे, बिल्कुल 20 क्वेश्चन 20 नंबर समझ लीजिए आप। तो वीडियो जो मैंने आज डाला है वो बहुत ज़बरदस्त है, इसी प्रकार के क्वेश्चन मैक्सिमम आएंगे भी, तो आप एक बार ज़रूर देखिएगा जाकर। और यदि अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, साथ ही अपना कमेंट जरूर कीजिएगा, है ना। आप जरूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो यहाँ पर हम लोग मात्रा की बात कर लेते हैं। सूतिकावस्था के प्रथम 5 से 6 दिनों की अवधि के दौरान इसकी जो मात्रा होती है ना वो 250 एम एल होती है, लगभग होती है, ध्यान रखिएगा। शुरुआत में इसकी जो मात्रा होती है वो अधिक होती है, उसके बाद यह घटती जाती है, ठीक है, घटती जाती है। समय पूर्व प्रसव के दौरान इसकी मात्रा कम हो सकती है तथा इसके विपरीत पॉलीहाइड्रेमनियोज तथा बहुगर्भावस्था के दौरान इसकी जो मात्रा है वो ज़्यादा हो सकती है। पॉइंट ध्यान रखिएगा, बिल्कुल सभी पॉइंट। अब यहाँ पर देखिएगा प्रकृति की बात करेंगे। प्रकृति देखिए क्या है, शुरुआत में सूतिका स्राव क्षारीय प्रकृति के होते हैं, ठीक है। सूतिका जो स्राव होते हैं वो स्टार्टिंग में कैसे होते हैं बोलो, क्षारीय प्रकृति के होते हैं, लेकिन अंतिम समय के दौरान ये अम्लीय प्रकृति के हो जाते हैं। इस पॉइंट को ध्यान रखेंगे, शुरुआत में क्षारीय और अंतिम बोलो, अंतिम में बोलो क्या, अम्लीय। आगे देखिए सूतिकावस्था बुखार, है ना, डिलीवरी के बाद प्रथम दस दिनों के दौरान यदि महिला का तापमान सामान्य से अधिक आता है तो यह स्थिति जो है सूतिकावस्था बुखार कहलाती है। ध्यान दीजिएगा, डिलीवरी के बाद प्रथम दस दिनों तक है, है ना। यस, इस कंडीशन को ही बोलते हैं क्या, सूतिकावस्था बुखार। यदि टेम्परेचर जो है सामान्य से क्या हो जाए बोलो, अधिक हो जाए। अब यहाँ पर देखिए कुछ क्वेश्चन है आपके लिए बिल्कुल। तो यहाँ पर देखिएगा सूतिकावस्था संक्रमण है ना। अब ये क्या होता है तो समझिएगा, शिशु की डिलीवरी के पश्चात डिलीवरी की जटिलता के रूप में सूतिकावस्था के दौरान होने वाला जनन नाल का संक्रमण जो है सूतिकावस्था संक्रमण कहलाता है। ठीक है, ये महत्वपूर्ण पॉइंट है, इस पॉइंट को सभी लोग बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि आखिर सूतिकावस्था संक्रमण जो है वो क्या है। अब आगे चलते हैं, इसके बाद देखिएगा ये क्वेश्चन बिल्कुल आपके लिए है और यदि आपने वीडियो को अच्छे से देखा है ना तो आप बिल्कुल इसका आंसर कर पाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं मिलान कीजिए, है ना। एक तरफ है सूतिकावस्था की अवधि और दूसरी तरफ है सूतिका स्राव का प्रकार। तो शुरुआती एक से चार दिन में क्या होगा बोलो, lochia alba, lochia rubra, lochia serosa. पाँच से नवे दिन में और दस से पंद्रहवें दिन में तो आखिर किसका किससे होगा मिलान। और यहाँ पर देखिएगा यस, किसका कौन सा राइट आंसर होगा, आप सभी लोग सभी लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक करेंगे, ध्यान रखेंगे बिल्कुल मिडवाइफरी सारी चीज़ें मैं आपके लिए लेकर आऊँगा बिल्कुल। नंबर एक चीज़ थ्योरी है ना, थ्योरी आपको एक तरफ से बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त तरीके से कराऊंगा महत्वपूर्ण पॉइंट्स के साथ, और इसके बाद जो भी टॉपिक मैं लेकर चलूँगा उसे पूरा करूँगा बहुत ही शानदार तरीके से। जितने भी थ्योरी से क्वेश्चंस बन सकते हैं हर एक क्वेश्चन लेकर आऊँगा, है ना, हर एक क्वेश्चन। तो thank you everyone. Video अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करेंगे, साथ ही यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे।